हेलो बच्चों, झारखंड डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में हम पर्यावरण अध्ययन के कक्षा चार के पाठ ग्यारह पौधों की दुनिया पर चर्चा करेंगे और शुरू करते हैं हम एक कहानी से। तो आपको कहानी सुनना पसंद है ना? तो चलिए कहानी शुरू करते हैं। एक दानव था, डरिए नहीं, यह शाकाहारी दानव है। घूमते घूमते वह एक किसान के खेत पे जा पहुँचा। तो किसान ने जब दानव को देखा तो वह डर गया। तो दानव ने कहा, डरो नहीं डरो नहीं, मैं शाकाहारी दानव हूँ। शाकाहारी दानव? पर तुम मेरे खेत पर क्या कर रहे हो? तो दानव ने कहा कि मुझे पता है कि किसान बहुत अच्छी अच्छी फ़सलें उगाते हैं तो मैं यहाँ तुम्हारे द्वारा उगाए गए साग सब्ज़ियाँ खाने आया हूँ। तो किसान ने कहा कि ठीक है। तो दानव ने कहा, पर मैं अब यहीं रहूँगा और तुम्हारे उगाए हुए सारे फ़सलें खाऊँगा। तो किसान ने कहा, ऐसा अगर तुम करोगे तो मैं तो भूखा मर जाऊँगा, मैं क्या खाऊँगा? मेरी तो जीविका इन्हीं इसी फ़सल से चलती है। तो दानव ने कहा कि ठीक है तो एक हल निकालते हैं, इस समस्या का एक हल निकालते हैं। मुझे तुम अपनी आगे आने वाली चार फ़सलें दे दो तो मैं यहाँ से सदा के लिए चला जाऊँगा। तो किसान ने कहा कि अगर मैं सारे चार फ़सलें आप ही को दे दूँगा तो उतने दिन मैं क्या खाऊँगा, मैं तो मर जाऊँगा। तो दानव ने कहा, अच्छा ठीक है, तो ऐसा करते हैं कि जो भी फ़सलें तुम उगाओ उसका आधा मुझे दे देना और आधा तुम रख लेना। तो किसान ने कहा, ठीक है। अब दानव ने सोचा कि क्यों ना मैं इसका पूरा का पूरा फ़सल ही खाने वाला मांग लूँ। तो उसने कहा कि जो तुम फ़सल उगाओगे उसके ऊपर का हिस्सा मुझे दे देना और नीचे का हिस्सा तुम रख लेना। तो किसान ने कहा, जैसा आप चाहें। फिर वहाँ से दानव चला गया। अब किसान ने कड़ी मेहनत की। दो तीन महीने के बाद वह दानव अपना हिस्सा लेने के लिए किसान के खेत में आ गया और कहा कि जैसा कि मैंने कहा था कि जो भी फ़सल तुम उगाओगे उसके ऊपर का हिस्सा मेरा होगा और नीचे का हिस्सा तुम्हारा, तो लाओ तुमने क्या उगाया है? तो किसान ने कहा कि मैंने तो गाजर उगाए हैं और गाजर का नीचे का हिस्सा यानी कि जड़ मैं रख रहा हूँ और गाजर की पत्तियाँ जो ऊपर का भाग है वो आपका हुआ।
अरे, ये तो दानव ने को क्या मिल गया? वह रोने लगा, मुझे तो खाने का कोई भी हिस्सा नहीं मिला, ये पत्तियाँ का मैं क्या करूँगा? किसान तो बहुत चालाक निकला। चलो, इस बार मैं इसके विपरीत कहता हूँ। और उसने किसान से कहा कि किसान ऐसा करते हैं कि हमारे टेस्ट में भी कुछ बदलाव आ जाए, स्वाद में भी कुछ हम बदलाव कर लें तो अगली बार जो तुम खेती करोगे तो ऊपर का हिस्सा तुम रख लेना और नीचे का हिस्सा मुझे दे देना। तो किसान तैयार हो गया, दानव वहाँ से चला गया। फिर किसान ने कड़ी मेहनत की और इस बार उसने बंधे बंद गोभी यानी कि कैबेज की खेती की। फिर किसान से मिलने के लिए मॉन्स्टर और वो जो दानव है वो पुनः आ जाता है। किसान ने कहा कि मैंने तो जो खेती की है उसमें ये भाग यानी कि जड़ आपका हुआ, सूखी हुई जड़ें ये आपकी हैं और ये बंधा गोभी मेरी। तो जैसा कि आपने कहा था कि इस बार ऊपर का हिस्सा मेरा होगा और नीचे का हिस्सा आपका, तो ये रहा। अरे ये फिर क्या मिल गया इस मॉन्स्टर को? यह भी तो फिर खाने वाली चीज इसको नहीं मिली। अब इसने सोचा कि क्यों ना मैं किसान को इस बार जो पेड़ का सबसे बड़ा भाग होता है, यूजलेस, कोई काम का नहीं, तना, मैं बोलूं कि तुम रख लेना और फसल के बाकी भाग मैं रख लूँगा। तो किसान तैयार हो गया। फिर वहाँ से मॉन्स्टर चला जाता है। किसान कड़ी मेहनत करने लग जाता है और इस बार पता है बच्चों किसान ने क्या उगाया? किसान ने आलू, आलू की खेती की। आपको पता है आलू भूमिगत तना है, अंडरग्राउंड स्टेम है। तो उसने बहुत, उसे बहुत खुशी हुई, बहुत अच्छी अच्छी आलू निक, आलू निकली। अब मॉन्स्टर फिर से आता है और कहता है, किसान किसान तुमने क्या खेती की है, लाओ मेरा हिस्सा। इस बार तो तना तुम्हारा है और बाकी हिस्सा उस पौधे का मेरा। तो किसान ने कहा, हाँ हाँ ये देखो, ये सारे आलू ये मेरे हुए क्योंकि यह तना है और आलू के जो शाखाएँ हैं और नीचे जो जड़ें थी वो तुम्हारी। मॉन्स्टर फिर रोने लगा, अरे मुझे तो फिर से बेकार हिस्सा मिल गया, अब मैं क्या करूँ? तो इसने सोचा कि मनुष्य जो फल खाते हैं तो बीज जो है वो बेकार का हिस्सा है, उसे वे फेंक देते हैं। क्यों ना मैं इस बार ये जो बीज है वो मैं किसान को रखने को कहूँ और पौधों का जो अन्य भाग होगा वह मैं रख लूँगा। तो किसान तैयार हो गया।
फिर वहाँ से वो दानव चला जाता है और किसान फिर कड़ी मेहनत में लग जाता है। इस बार किसान क्या खेती किया बच्चों? इस बार किसान ने धान की खेती की। धान के जो बीज हैं, वह इसके हिस्से में आ जाने वाला है और जितने पुआल होते हैं, वह हो जाएगा दानव का। अब दानव बड़ा खुशी खुशी आता है कि चलो इस बार तो मुझे कुछ खाने को ज़रूर मिलेगा। आकर कहता है कि किसान किसान, लाओ, मेरा हिस्सा कहाँ है? ये किसान आता है और कहता है कि दानव, जैसा कि आपने कहा था कि इस बार बीज मेरे होंगे और बाकी हिस्सा आपका तो ये जो बीज है, यानी कि धान जिससे चावल बनता है, ये मेरे हुए और बाकी जितने सारे भाग हैं वह आपके हो गए। किसान फिर बहुत खुश हो जाता है क्योंकि अब वह चार फ़सलें उगा चुका है और दानव को वहाँ से जाना पड़ेगा। दानव रोता हुआ वहाँ से वापस चला जाता है हमेशा हमेशा के लिए और किसान खुशी खुशी अपना जीवन यापन करता है। तो बच्चों, कैसी लगी कहानी? इस कहानी से आपने क्या सीखा? क्या जाना? तो इस कहानी से हमने जाना कि पौधों की दुनिया अनोखी होती है और पौधों के हम लगभग सभी भागों को खाते हैं। जड़ को खाते हैं, उसके तना को भी खाते हैं, उसकी पत्तियाँ भी खाते हैं, उसके फूल को भी खाते हैं, उसके बीज को भी खाते हैं। तो आगे आने वाली वीडियो में हम जानेंगे पौधों के जड़ों के बारे में और पौधों के फूल के बारे में। तब तक के लिए धन्यवाद।